हे हे आहा, आहा, जागो सोने वालों।
अबे दीपक, जॉगिंग करने के बाद भी ऊँग रहा है हाँ?
क्या बताऊँ यार, कल पूरी रात सो ही नहीं पाया।
क्यों?
चिंटू को कल सुबह से दस जो लग रहे थे। रात भर उसके डायपर बदलता रहा।
ये तो चिंता की बात है। डॉक्टर को नहीं दिखाया?
छोटी सी बात है यार। और इसमें डॉक्टर को क्या दिखाना? ठीक हो जाएँगे।
छोटी सी बात नहीं है बेटा। दस्त के कारण शरीर से पानी और पोषक तत्व निकल जाते हैं, जिससे बच्चा कमज़ोर और कुपोषित हो सकता है।
हाँ, और बच्चे की जान को खतरा भी हो सकता है।
अरे डराओ मत यार। ये बताओ क्या करें?
चिंता मत कर। W H O R S और zinc दस का संयुक्त इलाज है।
W H O O R S
हाँ ओ आर एस उल्टी और दस्त की मात्रा में कमी लाता है। पानी और इलेक्ट्रोलाइट्स की कमी को पूरा कर बच्चे की जान बचाता है तथा zinc एक सूक्ष्म पोषक तत्व है जो बच्चे की रोग प्रतिरोधक क्षमता में वृद्धि करता है और दस्त को जल्दी ठीक करता है।
अरे वाह, पर देना कितना है?
दो माह से दो वर्ष के बच्चों को एक चौथाई से आधा गिलास ओआरएस प्रत्येक दस्त के बाद और दो वर्ष से पाँच वर्ष तक के बच्चे को आधे गिलास से एक गिलास ओआरएस प्रत्येक दस्त के बाद।
zinc की गोली दिन में एक बार चौदह दिनों तक दें। दो माह से छह माह तक के बच्चों को zinc सल्फेट की आधी गोली माँ के दूध में मिलाकर और छह माह से पाँच साल तक के बच्चों को zinc सल्फेट की पूरी गोली माँ के दूध में या साफ पानी में मिलाकर पिलाएँ।
और हाँ, याद रखें, बच्चे को ताज़ा स्वच्छ तरीके से पका हुआ खाना खिलाएँ। खाने को हमेशा ढक कर रखें। खाना पकाने, परोसने और खिलाने के पहले एवं शौच के बाद हाथों को साबुन से ज़रूर धोएँ।
भाई वाह, तुम्हें तो बहुत जानकारी है।
बच्चों को स्वस्थ रखना है तो जानकारी रखनी ही चाहिए।
बस, अब समझ लो मेरा बच्चा भी हो गया तंदुरुस्त। चलो चलते हैं।
दस्त लगे तो हल्का भोजन और पानी भरपूर पिलाना ORS का घोल पिलाना zinc की गोली उसे खिलाना।
सभी आंगनवाड़ी केंद्रों पर ORS और zinc की गोली उपलब्ध रहती है।